मंचासीन हमारे विशिष्टजन और विशेषकर ओझा जी ने हम लोगों को ऊर्जा दिया है, इसलिए हमारे विशेष धन्यवाद के पात्र हैं। और उपेंद्र जी ने हम लोगों को यहाँ बुलाया है और हम लोगों को मौका दिया है कि हम बात कर सकें। लेकिन मैंने उपेंद्र जी से कहा था सुबह कि हम इसको नहीं देख रहे हैं, जो हमारा टॉपिक है वैदिक साइंस ग्लोबल एप्लीकेशन। वैदिक साइंस के बारे में किताबों में, इतिहास में, तमाम चीज़ों में लिखा हुआ है, हम बातें वो कर रहे हैं, लेकिन हमको कुछ समय देना चाहिए कि ये हमारी क्या साइंस, इसको हम लोग इस रूप में ला सकते हैं, क्या ये ग्लोबल एप्लीकेशन के लिए बन सके। तो प्रश्न है ये, इसका जवाब है हाँ, ऐसा हो सकता है। जैसा अभी ओझा जी ने कहा कि उपेंद्र जी के आने से पहले मैं ओझा जी की बात को कन्वे कर देना चाहता हूँ कि जो मैंने आपसे निवेदन किया था कि ये स्थान वो स्थिति में लाना है जैसे कि अभी हमारे एक जर्मन प्रोफेसर या जर्मन जो भी व्यक्ति हैं, अग्निहोत्रा की बात कर रहे हैं, और उन्होंने, मैं बड़े गौर से सुना, एक विज्ञान का विद्यार्थी होने के नाते मैंने उस पर बहुत ध्यान दिया और फिर आकर के समन्वयक जी से बात किया, वो है नहीं अनफॉर्चुनेटली here. तो वो एक विज्ञान है, वो सोचने की चीज़ है, उस पर हम सोच सकते हैं कि कैसे, क्योंकि हमारे मनीषियों ने इसको किया है, ज़रूर कुछ थाट दिया होगा, और उसका जो बहुत बढ़िया साइंटिफिक एक्सपेरिमेंटेशन हो सकता है इससे, इस केंद्र पर, वो भी दिखाया उन्होंने कि जैसे हमारे पास इंस्ट्रूमेंट हैं, ईसीजी है, ईईजी है, तमाम चीज़ें हैं, उसको हम करके अपने बच्चों को या उसके जो लाभार्थी हैं उनको हम दिखा सकते हैं और कर सकते हैं। इसकी हमको आवश्यकता है, इसी में हमको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। जहाँ तक रह गई हमारी बात, बार बार हम लोग वैदिक बात कर रहे हैं, मैं बहुत प्रसन्न हूँ कि हमारे मित्र भट्टाचार्य जी ने कुछ ऐसे एग्जाम्पल दिए जिससे हमारा विश्वास और आगे बढ़ता है, उसमें हमारे विश्वास में और सत्यता आती है कि नहीं कि भाई ये जो अपना है कॉपर और जिंक का इलेक्ट्रोड यूज करके इलेक्ट्रिसिटी पैदा किया गया उस ज़माने में, और आज ये सत्य है। हम बच्चों को, अपने विद्यार्थियों को करके दिखाते हैं कि देखो ये हमारा सेल है, इस सेल से हम ऊर्जा पैदा कर सकते हैं, और वो बात उस समय हुई थी जिसका प्रमाण इन्होंने दिया। और हमारे और मित्र जो रामसागर जी हैं, उन्होंने भी ये बड़ा अच्छा कहा। हालांकि मैं ये अध्यक्षीय भाषण नहीं दे रहा हूँ, ये मिश्र जी का काम है। मैं अपनी बात को उन विचारकों के बातों को मैं और ढंग से बताना बताने की कोशिश कर रहा हूँ।
उन्होंने बताया कि रसायन शास्त्र क्या है। जब हम आप लोग पढ़ते थे उस समय जो किताब मिलती थी उस पर रसायन शास्त्र लिखा रहता था, रसायन शास्त्र भाग एक, रसायन शास्त्र भाग दो, जो इस तरह की पुस्तकें मिलती थी। तो वो अभी भी बहुत सी परंपरा हम लेकर के चल रहे हैं। वैदिक परंपरा हमारी छूट नहीं गई है एकदम, हम उस परंपरा को लेके आगे बढ़ रहे हैं। रस रत्नाकर की बात किया, रस शास्त्र में कुलकर्णी जी बाद के भाष्य करने वाले हैं। कुलकर्णी जी ने इनके नागार्जुन, नागार्जुन की किताब मिल नहीं रही है, बहुत मुश्किल हो रहा है, हम लोगों ने बहुत खोजने की कोशिश किया, नहीं मिला। कुलकर्णी जी ने उसका वर्णन किया। भट्टाचार्य जी ने काश शब्द का प्रयोग किया कि उन्होंने काशी की तरफ इंगित किया, तो वहाँ कुलकर्णी जी साफ लिखते हैं कि मरकरी का सल्फर से प्रेम क्यों होता है, मरकरी, मरकरी सल्फर से क्यों रिएक्ट करती है, क्यों एंटीडोट है मरकरी सल्फर का। तो उन्होंने उपा, उन्होंने ये मॉडलिंग दिया है, उन्होंने एक उदाहरण दिया कि मरकरी जो है हमारे शिव का रूप है। आप कुलकर्णी की किताब को लीजिए, रसशास्त्र की पढ़िए, देखिए, उन्होंने उसमें मरकरी को शिव की बात कहा है और सल्फर को, गंधक को पार्वती जी की बात कहा है। और मरकरी का सल्फर से प्रेम, केमिस्ट्री का हर विद्यार्थी या साइंस का हर विद्यार्थी जानता है कि अगर मरकरी को डिटॉक्सीफाई करना है तो सल्फर को हमको देना पड़ेगा, आर्सेनिक को डिटॉक्सीफाई करना है तो हमको सल्फर देना पड़ेगा। तो ये डिटॉक्सिफिकेशन जो है एफिनिटी के ऊपर एंटीडोट का काम कैसे करता है, तो शायद ये बात मुझे समझ में आती है और कुलकर्णी की किताब को पढ़ने के बाद भी आती है। और एक चीज़ समझ के परे है जो हमारे इस विश्वविद्यालय में आप जाइए ऊपर के तल पर लिखा, जैसा मैंने बताया कि मरकरी से गोल्ड बनाया, मरकरी से गोल्ड बनाया। हम अभी पढ़े हैं केमिस्ट्री में कि हम हाई लोअर एटॉमिक नंबर के चीज़ों को हायर में हम कन्वर्ट कर देते हैं ट्रांसम्यूटेशन की प्रोसेस से, लेकिन हायर को लोअर में कन्वर्ट कर देना एक कठिन काम है। मरकरी 80 है, सोना जो है हमारा जो गोल्ड है 79 है एटॉमिक नंबर, एक कम है। ये जो प्रक्रिया हमारे उस जमाने में दिखाया है लोगों ने, वो एकदम हमारे सामने लिखा हुआ है, मालवीय जी ने बनवाया है, बहुत बहुत समय की बात नहीं है।
कोरोना के समय में एक नेपाल के थे कोई रसायनविद थे, जो संत थे, और उन्होंने रखाल दास नाम था, उन्होंने कुछ गोल्ड बना करके मालवीय जी को और उसको लेकिन उन्होंने उनसे मांगा कि ये हमें प्रयोग पक्ष दीजिए, उन्होंने देने से
हम्म हम्म दिया था, इधर मांगा था मालवीय जी ने, हम्म न देने से उनके, उनकी श्रीमती जी संत नहीं थे। हमारे यहाँ जो है यह रस शास्त्र जो है ना, एक बंगाली प्रोफेसर थे, उन्होंने बाद में इसको किया है।
पारा और क्या क्या कुछ का
हाँ, बहुत उसके साथ है।
पारा पारा और सल्फर का अभी तीन चार साल पहले सदगुरु ने एक प्रयोग शिवरात्रि वाले दिन रात को अपने सारे भक्तों के सामने शिव और पार्वती वाला तत्व दिखाने के लिए डेमोन्स्ट्रेट किया।
हाँ मैं जो कह रहा हूँ, अब अभी ये डिस्कशन हम लोग बहुत बाद में करें, करेंगे। मैं उन बातों को बता रहा हूँ जो तथ्य हमने वैदिक साइंस से डिराइव किया है। और आज ग्लोबलाइजेशन की बात, ये बड़ा अच्छा टॉपिक है भाई कि हमारा ये जो ज्ञान है, वैदिक ज्ञान है, इसको हम ग्लोबलाइज कैसे कर सकते हैं। और मैं, मैं हमारे ओझा जी ने कहा कि ज्ञान विज्ञान की मैं अपनी लड़ाई नहीं आज आरंभ कर सकता हूँ, है ज्ञान विज्ञान सहितम जद ज्ञात्वा मोक्ष स्वाद, ये हमारे गीता में लिखा हुआ है कि जो ज्ञान हमारा वैज्ञानिक हो, सत्यता को दिखा सके, वही ज्ञान हमारा जो है सही ज्ञान माना जाता है। तो आपके वैदिक काल में आज ये बड़ा अच्छा शुभ अवसर है कि यहाँ प्राच्य विद्या के हमारे एक्सपर्ट और हमारे मॉडर्न साइंस के एक्सपर्ट यहाँ बैठे हुए हैं, और इसकी परम आवश्यकता मैं फील करता हूँ कि दोनों के बीच में डिस्कशन होना चाहिए। आप अपना ज्ञान दीजिए हमको, प्राचीन का ज्ञान, और उसकी सत्यता को साबित करने के लिए हम वैज्ञानिक अपना माइंड करेंगे। इसीलिए हमने कहा कि ये मृत्युंजय की आवश्यकता है, इनको एक्सपेरिमेंट इनसे करवाना है और ज्ञान आप देंगे कि हमारे वैदिक काल में ऐसा होता था।
हमारे यहाँ ज्ञान ऐसा चीज है जब वहाँ पहुंचेगा तो ना कोई दाता रहता है ना दे रहता है, सब कुछ हट जाता है और वहाँ सारे प्रमाण भी हट जाते हैं।
हम्म, हम्म। नहीं नहीं, एक एक्सपर्ट होता है। सुनिए, ज्ञान हमारे महादेवी वर्मा की किताब को पढ़िए तो महादेवी जी ने ये लिखा है कि किसी भी ज्ञान को सत्य बनाने के लिए उसका प्रयोग करना जरूरी है। हमारे साइंस में, हमारे विज्ञान में ज्ञान और विज्ञान दोनों जरूरी है।
ये वर्मा जी ने लिखा है कि आदि शंकराचार्य से लेकर वैदिक काल तक ज्ञान जो है जहाँ प्रमाण प्रमेय सब समाप्त हो जाता है।
मतलब ये सत्य है कि ज्ञान और विज्ञान, राइट राइट, ज्ञान और विज्ञान दोनों के लिए जरूरी है। क्या दोन, दोनों के कंपोनेंट हमारे आवश्यक हैं। ये बात बहुत ज़रूरी है, इसको हमको इसमें देखना पड़ेगा। और आज हम इस स्थिति में जा रहे हैं जहां ग्लोबल एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं, तो हमको और सतर्क होकर देखना पड़ेगा।